पहली बार हमने नोट किया कि चुनाओ के समय प्रधानमंत्री ने, होम मिनिस्टर ने और फाइनेंस मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिपनी दी, प्रधानमंत्री ने दो तीन बार, चार बार देश को कहा, कि स्टॉक मार्केट टेजी से आगे बढ़ने जा रही है, होम मिनिस्टर ने सीधा कहा, कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी, लोगों को खरीदना चाहिए, और यही मैसिज फाइनान्स मिनिस्टर ने दिया, फर्स, यह, आज थोड़ा हम, तो यह, यह क्रोनोलिजी है, अमिच्छा कहते हैं, बाइ शेर्स बिफॉर फॉर्ट जून, उननिस में, नरेंदर मोदी जी कहते हैं, स्टॉक मार्केट विल ब्रेक रेकॉर्ड्स ओन जून फॉर्थ, फिर अठाइस में को रिपीट करते हैं, फर्स जून, मीडिया जूटे एग्जिट पोल, रिलीज करती हैं, बीजेपी का, ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था, वो उनको 220 सीट दे रहा था, तो ये इन्फरमेशन बीजेपी के लीडर्स के पास था, इंटेलिजन्स एजन्सी ने, 200 और 220 के बीच में, सरकार को बताया था, कि उनकी सीट आ रही हैं, थर्ड जून को, स्टॉक मार्केट सारे रेकॉर्ड तोड़ देता है, और चार जून को, खटाक से, स्टॉक मार्केट अंडरग्राउंड चला जाता है, अगला स्लाइड दिखाई ज़रा, ये देखिए, 31st में, मैसिव, स्टॉक अक्टिविटी, मौर देन डबल, वाट वस देर उन 30th, मौर देन डबल, वाट वस देर उन 29th, 28th, ये अनॉमली देखिए, ये कौन लोग है, ये वो लोग है, जो जानते है, कि कोई ना कोई घपला हो रहा है, हजानों करोड रुपे, यहाँ पे इन्वेस्ट हुए है, फोरण इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्ट किये हैं, और उसके बाद, 30,00,00,00 करोड रुपे का लॉस होता है, किसका लॉस होता है, रीटेल इन्वेस्टर्स का लॉस होता है, तो ये जो आप देख रहे हैं, हिंदुस्तान की स्टॉक मार्किट की हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैम है,